क्या गडबंदन को लेकर दो राहे पर खड़े हैं RLD परमुक? क्या गडबंदन की माया में उल्चे हुए हैं अजीज चौधरी? अगामी लोगसबा चुनाओ में बीज़पी के खिलाफ बनने वाले संभावित माहा गडबंदन की उमीदे दुमिल पड़ते दिखाई दे रही हैं मायवती की सियासी चाल के आगे इस संभावित गडबंदन के बाकिस हैयोगी SP, कॉंग्रेस और RLD पस्त नजर आ रही हैं खासकर RLD परमुक अजीज सिंग प्रदेश में गडबंदन की डोर को लेकर असमंजस में हैं दरसल राजनिती के चतुर खिलाडी माने चाने वाले चौधरी अजीज सिंग लोगसबर चुनाओ में माहगडबंदन की खीर में मक्खी पढ़ने की आशंका में खुलकर नहीं बोल पा रहे हैं वो जानते हैं कि मायवती को साथ लाना आसान नहीं होगा लेकिन अगर बीज़पी साथ नहीं आई तो फिर बीज़पी को भी रोकना आसान नहीं होगा इसी उवापो के चलते आरेलडी परमुक अपने ही गड़ में दो राहे पर खड़े नज़र आ रहे हैं महा गडबंदन को लेकर अजीज सिंग की बेचैनी के पीछे एक बड़ी वज़पी है ऐसा इसलिए क्योंकि असी के दशक से प्रदेश में किसान राशनिती का चहरा और कई बार केंद्रिय मंत्री रहे अजीज सिंग इस वक्त सबसे मुश्किल सियासी दोर में है लोगसबा चुनाओं में ज्यादा वक्त नहीं बचा है जबकि गड़ बंदन की तान छिरने वाली एसपी और बीएसपी अब तक सीटों को लेकर गर्म जोशी से चर्चा नहीं कर पाई है आरेलडी की नजर अखिलेश माय के सियासी कदमपटी की है अजीट जाट मुसलिम और अनसूचित वर्क की तिकड़ी के जरिये चुनाओं में उतरने की मंशापाले है लेकिन अगर बीएसपी अकेले लड़ी तो आरेलडी का मुसलिम अनसूचित समिकरन दरख सकता है उधर आरेलडी फिर तनहा रह जाएगा इस गड़बंदन से बीज़पी पर तो कोई खास असर नहीं होगा लेकिन एसपी और आरेलडी को इसका जटका ज़रूर लगेगा शायर यही वज़े है कि अजीट चौधरी माहा गडबंदन को लेकर माया से उलचे हुए हैं इंडिया न हुए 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 हुए